क्या आपको पता है जब हमारे शरीर को भरपूर पोषण नहीं मिलता, भरपूर पोषक तत्व नहीं मिलते, तो हमारे शरीर में खून की कमी हो जाती है। खून की कमी होने की वजह से हमारे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन इफेक्टिवली नहीं होता और जब हमारे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से नहीं होता तो हमारे हेयर फॉलिकल्स को एनफ ऑक्सीजन भी नहीं मिलता, एनफ न्यूट्रिएंट भी नहीं मिलता। और हमारे हेयर फॉलिकल्स को जिंदा रहने के लिए दो चीज़ों की ज़रूरत होती है, एनफ ऑक्सीजन, एनफ न्यूट्रिएंट। जब ये दोनों ही चीज़ें हमारे हेयर फॉलिकल को नहीं मिल पाती हैं अच्छे तरीके से तो हमारे हेयर फॉलिकल मरना शुरू हो जाते हैं, डेड होना शुरू हो जाते हैं, फिर उसमें से बाल नहीं आते और साथ ही साथ हेयर फॉल भी बहुत ज़्यादा होने लगता है। जो बाल दो साल बाद झड़ने वाले होते हैं वो बाल अभी झड़ना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि हमारे हेयर फॉलिकल मरना शुरू हो जाते हैं। हेयर फॉलिकल को ना न्यूट्रिएंट मिल रहा है ना एनफ ऑक्सीजन मिल रहा है। इसीलिए हमारी डाइट का हेल्दी होना मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। मैक्सिमम लोग एक्सटर्नल एप्लीकेशन पे फोकस करते हैं कि ये लगा लेते हैं, वो लगा लेते हैं, हमारे बाल बहुत जल्दी से रिग्रो कर जाएंगे, घने हो जाएंगे, झड़ना भी बंद हो जाएंगे। लेकिन होता नहीं है ऐसा एक्चुअल में, क्योंकि वो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं लेकिन मेन चीज़ तो आपकी डाइट है। आप अपनी डाइट पे सबसे पहले ध्यान दीजिए। जब आपकी डाइट बहुत ज़्यादा हेल्दी रहती है, आप अपनी बॉडी को इनफ न्यूट्रिएंट दे रहे होते हैं, तो आप एक्सटर्नल एप्लीकेशन पे उतना फोकस नहीं करेंगे तो भी चलेगा। लेकिन डाइट अनहेल्दी है, सिर्फ एक्सटर्नल एप्लीकेशन कर रहे हैं, तो आपको जीरो परसेंट भी फायदा नहीं मिलने वाला है। इसीलिए आपकी डाइट का हेल्दी होना बहुत ज़रूरी है। और आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा ड्रिंक शेयर करने वाली हूँ जिसके अंदर वो सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट हैं जो आपके बालों को चाहिए। ये जो ड्रिंक है इतने सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट से भरपूर है और इतना मैजिकल है कि ये आपके बालों को रिग्रो भी करेगा, ग्रो भी करेगा फास्ट, बालों को काला भी बनाएगा, प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग से भी बचाएगा आपके बालों को। और साथ ही साथ एक्सटर्नल एप्लीकेशन भी ज़रूरी होता है। अगर आप इस ड्रिंक के साथ साथ एक्सटर्नल एप्लीकेशन भी करते हैं तो सोने पे सुहागा होगा, आपके बालों में बहुत ही जल्दी रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसीलिए आज मैं आप लोगों के साथ एक ऑयल भी शेयर करूंगी और ये जो ऑयल है ये आपके हेयर फॉलिकल्स को स्टिमुलेट करता है, हेयर फॉलिकल्स को नरिश करता है, न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है। बहुत सारे फायदे हैं इस ऑयल के। आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार, मैं हूं गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं इस तरीके की बहुत सारी hair care, skin care related video share करती हूं और साथ ही आप लोगों के साथ मैं हेल्दी हेल्दी डाइट भी शेयर करती हूँ। हेयर केयर और स्किन केयर पे मैं वीडियो बनाती हूँ तो हेल्दी डाइट मैं ना शेयर करूँ तो ये तो बिल्कुल बेईमानी होगी। इसीलिए मैं आप लोगों के साथ हेल्दी हेल्दी डाइट भी शेयर करती हूँ। अगर आप फॉलो करेंगे ना मेरी वीडियोस को तो डेफिनेटली आपको फायदा मिलेगा। तो अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे, अभी अभी आपने मेरे चैनल को विजिट किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरीके की बहुत सारी यूजफुल वीडियोस मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। आप मेरे चैनल पे मेरी वीडियोस को देख भी सकते हैं, बहुत सारी यूजफुल वीडियो आपको मिल जाएंगी। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है, यूजफुल लगती है तो प्लीज़ लाइक करिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होगा हेयर से रिलेटेड, स्किन से रिलेटेड, तो आप कमेंट सेक्शन में बिना झिझक मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है।
अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि हेल्दी डाइट मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है। सबसे पहले हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में ही बात करेंगे। सबसे पहले मैं आप लोगों को ड्रिंक बनाने का तरीका बताऊंगी और ये जो ड्रिंक है इसको पूरा देखिएगा। इस ड्रिंक के अंदर इतने सारे मैजिकल न्यूट्रिएंट्स हैं ना कि पूछिए मत। इस ड्रिंक को बनाने के लिए जो सबसे पहली चीज़ आपको चाहिए वो है स्पिनच यानी पालक। मैंने पूरा एक कटोरी भर के पालक लिया हुआ है। ये ड्रिंक मैं दो लोगों के लिए बना रही हूँ। पालक बहुत ही अच्छी होती है हमारे बालों की ग्रोथ के लिए। अगर आप गूगल पे सर्च करते हैं top food for hair growth, उसमें जितने भी आर्टिकल्स आपको दिखें एक फूड कॉमन होगा, वो है स्पिनच। क्योंकि स्पिनच के अंदर एक दो नहीं इतने सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं ना कि पूछिए मत, जो आपके बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही कमाल के होते हैं। और जब आप इसको रॉ फॉर्म में खाते हैं तो आपको माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट भी मिलते हैं जो कि पकाने से डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है आंवला। फ्रेश आंवला आपको इस सीज़न में मिल जाएगा। अगर आप किसी और सीज़न में इस जूस को बना रहे हैं जिस समय आपको फ्रेश आंवला नहीं मिल रहा है तो आप ड्राई आंवला का इस्तेमाल कर सकते हैं, आंवला पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। आंवला के अंदर बहुत सारा vitamin C, antioxidant, iron, fibre होता है। साथ ही साथ इसके अंदर ऐसी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो आपके बालों को झड़ने से भी रोकती हैं, बालों को काला भी बनाती हैं। और नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है कैरेट यानी गाजर। देखिए गाजर ना आपके बालों के साथ साथ आपकी स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। गाजर बहुत ही अच्छा सोर्स है बायोटीन का। बायोटीन हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। साथ ही साथ कैरेट के अंदर विटामिन ए, विटामिन बी और बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं जो आपके बालों की ग्रोथ के लिए तो अच्छे होते ही हैं, बाकी ये सारी चीज़ें ना आपके पूरे हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तो आप इन सारी चीज़ों को अच्छे से वॉश कर लीजिए। मैंने एक कटोरी पालक लिया है, तीन आंवला लिया है और पाँच गाजर लिया है। दो लोगों के लिए मैं बना रही हूँ। अब इंग्रेडिएंट की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रखिएगा, ठीक है। ज़्यादा कम हो जाएगा अगर कुछ थोड़ा मोड़ा तो उससे कोई नुकसान नहीं होने वाला है। तो इंग्रेडिएंट के बारे में इतना चिंता मत करिएगा। सारी चीज़ों को मैं अच्छे से चॉप कर लूँगी ताकि जब मैं ग्राइंड करूँ तो आराम से ग्राइंड हो जाए, ब्लेंड हो जाए बहुत आराम से और स्मूदी बन जाए। गाजर की जगह आप चुकंदर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप गाजर और चुकंदर दोनों को इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये जो चीज़ें मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ सारी की सारी आपके बालों के लिए बहुत ही कमाल की होती हैं। अगर आप इस ड्रिंक को रेगुलर बेसिस पे कंज्यूम करना शुरू कर देते हैं तो आपका हेयर लॉस एकदम रुक जाएगा। यकीन करिए सिर्फ दस पंद्रह बाल ही गिरेंगे आपके, उससे ज़्यादा बाल नहीं गिरेंगे। साथ ही साथ आपके बाल बहुत तेज़ी से रिग्रो होंगे। जब आपके हेयर फॉलिकल्स को न्यूट्रिएंट मिलता है ना तो बाल बहुत जल्दी रिग्रो होते हैं। इन सारी चीज़ों को मैंने ग्राइंडर में डाला, थोड़ा सा उसमें पानी डाला, मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया। अभी आप देखिए मैं इसको स्ट्रेन नहीं कर रही हूँ क्योंकि मुझे इसके फाइबर भी चाहिए। फाइबर भी हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं, तो इसको छानिएगा मत, इसको इसी तरीके से आप पी जाइए।
इसके इतने सारे फ़ायदे हैं कि पूछिए मत। और आप में से बहुत सारे लोग ये भी कंप्लेन करते हैं कि हमें तो प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग की प्रॉब्लम है, बाल समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं। इस जूस को पीजिए, देखिए आपके बाल समय से पहले सफ़ेद भी नहीं होंगे और अगर आप लगातार पीते रहते हैं तो आपके बाल वापस से काले भी होने लगेंगे। तो ये जो जूस आप देख रहे हैं ये कोई मामूली जूस नहीं है, ये बहुत ही मेडिसिनल प्रॉपर्टी से भरपूर है, बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स का खजाना है। अगर आप रेगुलर पियेंगे एक महीने में आपको विजिबल डिफरेंस देखने को मिलेगा। ये जो ड्रिंक है इसको कोशिश करिए कि आप डेली पीजिए। इसके अंदर बहुत सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट हैं जो आपके बालों को लिटरली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बनाएंगे। ये जो ड्रिंक है सिर्फ आपके बालों के लिए ही नहीं बल्कि आपकी स्किन के लिए, आपके आंखों के लिए, पूरे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। अब मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा ऑयल शेयर करने वाली हूँ जो आपके हेयर फॉलिकल्स को स्टिमुलेट करता है न्यू हेयर ग्रोथ के लिए, आपके हेयर फॉलिकल्स को बहुत सारे न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है एक्सटर्नली और आपके हेयर फॉलिकल्स को नरिश करता है, जिसकी वजह से आपके नए नए बाल आना शुरू होते हैं। साथ ही साथ ये हेयर लॉस स्टॉप करने में बहुत ही इफेक्टिव है, आपके बालों को बहुत ज़्यादा शाइनी और हेल्दी भी बनाता है। इस ऑयल को बनाने के लिए जो सबसे पहला इंग्रेडिएंट आपको चाहिए वो है करी पत्ता। करी पत्ता को मीठी नीम भी बोलते हैं। करी पत्ता के अंदर बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं जो कि आपकी स्कैल्प को हेल्दी बनाने का काम करते हैं, प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग को ट्रीट करते हैं, आपके बालों में शाइन ऐड करते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा हेयर लॉस हो रहा है तो ये लीफ आपका हेयर लॉस स्टॉप करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो आपको क्या करना है कि एक मुट्ठी के बराबर फ्रेश करी लीफ ले लेना है। अगर आपके पास फ्रेश करी लीफ नहीं है तो करी लीफ का पाउडर भी आप ले सकते हैं। करी लीव्स को यूज़ करने से पहले मैंने इसको अच्छे से वॉश कर लिया है। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो बहुत ही यूनिक इंग्रेडिएंट है और आपके बालों के लिए बहुत ही कमाल का होता है, और ये है गार्लिक यानी लहसुन। लहसुन के अंदर एंटी माइक्रोबायल प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि आपके स्कैल्प में जो भी जर्म्स होते हैं, जो भी बैक्टीरिया होता है उसको ख़त्म करने का काम करता है। अगर आपके स्कैल्प में बैक्टीरिया है, जर्म्स है, तो आपके स्कैल्प को अनहेल्दी बना देता है, जिसकी वजह से हेयर लॉस शुरू हो जाता है। साथ ही साथ लहसुन बहुत ही अच्छा सोर्स होता है विटामिन सी का, जो कि आपकी स्कैल्प में कोलेजन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है और हेयर ग्रोथ प्रमोट होता है। साथ ही साथ ये आपके हेयर फॉलिकल्स को न्यू हेयर ग्रोथ के लिए स्टिमुलेट करने का भी काम करता है। तो आपको एक लहसुन ले लेना है। लहसुन के छिलके के साथ भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका छिलका भी बहुत अच्छा होता है हमारे बालों के लिए, लेकिन मैंने इसका छिलका निकाल दिया है। इसको मैं फाइनली चॉप कर लूँगी, ठीक है। सारी चीज़ों को, जो जो चीज़ें मैं यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ, सारी चीज़ों को मैं फाइनली चॉप करूँगी। इसको ग्राइंड नहीं मैं करने वाली, इसलिए एकदम बारीक इसको काटना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है आंवला। आप यहाँ पे ड्राई आंवला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आंवला पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको फ्रेश आंवला नहीं मिल रहा है तो परेशान मत होइएगा। फिलहाल ठंडी का सीज़न आ रहा है और ठंडी में आंवला मिलता है फ्रेश, तो जब आपको फ्रेश आंवला मिले फ्रेश आंवला यूज़ कर लीजिए। फ्रेश आंवला नहीं मिल रहा है तो आप आंवला पाउडर ले लीजिए, ड्राई आंवला ले लीजिए। आंवला पाउडर आपको बहुत आराम से हर जगह मिल जाएगा।
देखिए, जो आंवला होता है ना, ये आपके हेयर ग्रोथ को प्रमोट करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। ये प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग की प्रॉब्लम को भी ख़त्म करता है, बालों को काला भी बनाता है। अब कुछ मैं सीड यहाँ पे इस्तेमाल करूँगी। तो पहली जो सीड है वो है फेनुग्रीक सीड यानी मेथी सीड। मेथी सीड आपके बालों का झड़ना तो रोकती ही है, साथ ही साथ आपके बालों को रिग्रो करने में और आपके बालों को हेल्दी बनाने में, स्कैल्प को हेल्दी बनाने में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है। जो नेक्स्ट सीड है वो है कलौंजी सीड। कलौंजी seed one of the most powerful ingredient है जब हेयर ग्रोथ की बात आती है, हेयर रिग्रोथ की बात आती है, बालों को काला बनाने की बात आती है। यह आपके बालों की बहुत सारी समस्याओं को सुलझाने का काम करती है। तो यहाँ पे आपको दो तीन चम्मच के बराबर कलौंजी सीड जरूर यूज़ करना है। और साथ ही मैं आपको बताऊं, ये जो कॉम्बिनेशन है ना इन सारी चीज़ों का, ये कॉम्बिनेशन बहुत ही पावरफुल है आपके बालों को रिग्रो करने में, बालों को थिक बनाने में। अगर आप इस कॉम्बिनेशन को जैसे मैं बताऊंगी Oil बनाने में यूज़ करते हैं तो आपका हेयर लॉस भी नहीं होगा, हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम कभी नहीं होगी। जो बाल झड़े हैं वो वापस से जल्दी से आ जाएंगे। लेकिन साथ ही में आपको ड्रिंक भी ज़रूर कंज्यूम करना है। अब देखिए, इन सारी चीज़ों को मैंने एक लोहे के बर्तन में डाल लिया है। लोहे का बर्तन मैं क्यों यूज़ कर रही हूँ वो आगे मैं बताऊंगी आप लोगों को, ठीक है। इसमें आपको Oil डालना है। देखिए, इस Oil को बनाने के लिए आप सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं, सीसमी Oil भी यूज़ कर सकते हैं, ऑलिव Oil यूज़ कर सकते हैं, नारियल का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। बस जो Oil आप यूज़ कर रहे हैं वो अनरिफाइंड हो, रिफाइंड Oil आपको यूज़ नहीं करना है। जो Oil खाना बनाने में आप यूज़ करते हैं उस Oil को आप बेशक यूज़ कर सकते हैं, लेकिन रिफाइंड Oil एब्सोल्युटली आपको यूज़ नहीं करना है। कोई ऐसा Oil आपको यूज़ नहीं करना है जिसमें कि खुशबू हो, परफ्यूम हो, ठीक है। तो आपको ऐसा Oil यूज़ करना है जो पूरी तरीके से प्योर फॉर्म में हो। अब आपको क्या करना है कि गैस ऑन करना है, लेकिन आपको एकदम धीमी आंच रखनी है और इसको पकाना है। आपको बहुत ज़्यादा इसको पकाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एकदम धीमी आंच पे इसको पकाइएगा। अब बात कर लेते हैं कि मैंने लोहे का बर्तन क्यों यूज़ किया है। देखिए, लोहे के बर्तन में आयरन होता है, होता है ना। बहुत सारे लोग आपको बोलते भी होंगे कि आयरन के बर्तन में खाना बनाओ, लोहे के बर्तन में खाना बनाओ, एक्स्ट्रा आयरन मिलेगा। तो उसी तरीके से ये जो Oil है ये भी आयरन फोर्टिफाइड हो जाएगा। तो इसको जब आप अपने बालों में लगाएंगे तो आपके हेयर फॉलिकल्स को एक्स्ट्रा आयरन मिलेगा। साथ ही साथ लोहे के बर्तन में जो भी चीज़ आप बनाते हैं वो प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग को भी ट्रीट करने का काम करता है और आपके हेयर फॉलिकल्स को बहुत ही अच्छे से नरिश करने का काम करता है। तो इस Oil को धीमी आंच पे आपको पका लेना है, लगातार चलाते रहिएगा। अभी आप देख सकते हैं इसमें बबल आना एकदम कम हो गया है, तो ये पक के तैयार हो गया है। और जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं आप देख सकते हैं जले नहीं हैं लेकिन पक गए हैं अच्छे से, बहुत ही अच्छे तरीके से। तो अब हमें क्या करना है कि गैस बंद कर देना है गैस बंद करने के बाद आपको तुरंत इसको छानना नहीं है, इसको लगाना नहीं शुरू करना है। आपको क्या करना है कि वेट करना है, जब ये पैन जो हमने जिस बर्तन में इस ऑयल को बनाया है पूरी तरीके से जब ठंडा हो जाता है तब हमें इसे छानना है, ठीक है। अभी आप देखिए ये अच्छे से ठंडा हो चुका है और आप इसका कलर देखिए पूरी तरीके से चेंज हो गया है। अच्छा, आयरन के बर्तन में जो भी चीज़ें आप बनाते हैं ना उसमें थोड़ा सा पिगमेंट आ जाता है और वो जो पिगमेंट होता है वो आपके बालों को मिलता है, तो आपके बाल नेचुरल तरीके से काले भी होते हैं, प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग की प्रॉब्लम भी खत्म होती है। अब मैं क्या करूँगी कि स्ट्रेन कर लूँगी और मैंने इस ऑयल को बनाया और बनाने के बाद जब ये हल्का गुनगुना है ना तभी मैं इसको अपने बालों में लगाऊंगी। लगा के मैं आप लोगों को दिखाऊंगी भी। लेकिन जब भी आप ऑयल लगाते हैं आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपके बाल साफ सुथरे हों। गंदे बालों में कभी भी ऑयलिंग नहीं करनी चाहिए। मेरे बाल साफ सुथरे हैं, साफ सुथरे बालों में मैं इस ऑयल को अच्छे से लगा लूँगी, पूरे स्कैल्प में लगाऊंगी और पूरे बालों में लगाऊंगी। जब ऑयल गुनगुना गर्म होता है और अपनी स्कैल्प में लगाते हैं ना तो आपको बहुत ही अच्छा फील होता है, बहुत ही रिलैक्सिंग लगता है। अगर आपने बहुत अच्छे से ऑयलिंग की है ना तो बहुत जल्दी नींद भी आ जाती है। तो ये आपकी स्कैल्प में ब्लड फ्लो को बूस्ट करता है और वो जो ब्लड फ्लो होता है उसको आप फील भी कर सकते हैं। जब आपके स्कैल्प में ब्लड फ्लो बूस्ट होता है तो आपके हेयर फॉलिकल्स को एनफ ऑक्सीजन, एनफ न्यूट्रिएंट मिलते हैं और आपके बाल ग्रो होते हैं। जो हेयर फॉलिकल डेड हो गया है, चाहे इनएक्टिव है, उसको ये एक्टिवेट करने का भी काम करता है। तो मैंने पूरे बालों में अच्छे से ऑयल लगा लिया है। आप देख सकते हैं मेरे बाल पूरे चमक रहे होंगे क्योंकि मैंने काफ़ी अच्छी खासी ऑयलिंग की हुई है। अब क्या करना है आपको कि चोटी बना लेना है अपने बालों की, और बालों की चोटी बनाने के बाद आपको एक हेयर कैप लगाना है। आप देख सकते हैं ये सैटिन का हेयर कैप है, जो बहुत ही फिसलने वाला कपड़ा होता है ना उसको सैटिन बोलते हैं। तो ये सैटिन का हेयर कैप है, इसको लगा लेना है ताकि पिलो में ऑयल ना लगे और आपके बाल उलझे भी ना, टूटे भी ना। इसको पूरी रात भर के लिए मैं अपने बालों में छोड़ देती हूँ। अब नेक्स्ट मॉर्निंग आपको नेचुरल शैम्पू से हेयर वॉश कर लेना है। ये जो शैम्पू आप देख रहे हैं मैं अपने बालों में नेक्स्ट मॉर्निंग लगा रही हूँ, ये नेचुरल लिक्विड शैम्पू है जिसको मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे शेयर किया है। ये है वीडियो, इस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर चेक कीजिए और इस शैम्पू को बनाने का तरीका भी देखिएगा। नेचुरल शैम्पू आपके बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। नेचुरल शैम्पू लगा के दो तीन घंटे छोड़ूंगी, फिर नॉर्मल वाटर से हेयर वॉश कर लूंगी। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। इस तरीके की बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा प्लीज़, और शेयर भी कर दीजिएगा आप जहाँ जहाँ कर सकते हैं। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड स्टे हैप्पी।